जनाड़ान को और सर्व समाज को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे यहां हिंदूस्तान की बड़ी पंचात में चुनकर भेजा है अद्यक्ष महोदया मैं बरतपुर संसद्य छेतर से आती हूँ यहां सहर से लेकर गाओं तक पानी की बहुत बड़ी समस्या है मेरे छेतर में पानी योजक पानी की कमी है क्योंकि ज़्यादातर पानी में लोराइट और खारापन है इसके पानी से गंबीर बीमारियों से लोग वहां जूज रहे हैं महोदया मेरे भरतपुर से ज़्यादातर आवादी खेती पर निर्वर है परवार का पेट बनने के लिए खेती के अलावा रोजगार का कोई अन्य संसादन नहीं है पानी की कमी के कारण किसान भुकमरी और आत्मे हत्य करने पर मजबूर है महोदया मैं जमीन से जुड़ी हुई हूँ और एक किसान परवार की बेटी हूँ इसलिए किसानों का दर्द महसूस करती हूँ सरकार पानी को लेकर बड़ी बड़ी गोशनाए करता है परन्तु आज धरातल पर कोई काम नहीं हुआ है मुझे दुख है इस बात का कि मैं देश राजिस्तान पानी की किलत को बकूवी जानता है पिर्भी बजट में राजिस्तान की अंदेखी की गई है सरकार ने राजिस्तान को जन्ता जनादन की पानी से संब्धित कोई अन्य राहत या पैकेज नहीं दिया है अंतिये में आपके माध्यम से मेरे सरकार से अनुगूरत है कि सरकार मेरी संसद्य चेतर बढ़ा मानने सद्स जी कम्प्लिट करी अपनी बास अद्यक्ष महोदया मैं बरतपुर संसद्य चेतर से आती हूँ यहां सहर से लेकर गाओं तक पानी की बहुत बड़ी समस्या है मेरे चेतर में पानी योजक पानी की कमी है क्योंकि ज़्यादातर पानी में लोराइट और खारापन है इसके पानी से गंबीर बीमारियों से लोग वहां जूज रहे हैं महोदया मेरे बरतपुर से ज़्यादातर आवादी खेती पर निर्वर है परवार का पेट बनने के लिए खेती के अलावा रोजगार का कोई अन्य संसादन नहीं है पानी की कमी के कारण किसान भुकमरी और आत्में हत्य करने पर मजबूर है महोदया मैं जमीन से जुड़ी हुई हूँ और एक किसान परवार की बेटी हूँ इसलिए किसानों का दर्द महसूस करती हूँ सरकार पानी को लेकर बड़ी-वड़ी गोशनाय करता है परन्तु आज धरातल पर कोई काम नहीं हुआ है मुझे दुख है इस बात का कि मैं देश राजिस्तान पानी की किलत को बखू भी जानता है पिर्भी बजट में राजिस्तान की अंदेखी की गई है सरकार ने राजिस्तान को जनता जनातन की पानी से सम्बद कोई अन्य राहत या पैकेज नहीं दिया है अंतिये में आपके माद्यम से मेरे सरकार से अनुगुरत है कि सरकार मेरी संसद्य चेतर बखू दन्यवाद महोद है